Hello everyone and welcome back to digital solved. तो गाइस आज हम बात करेंगे 404 एरर के बारे में। अरे ये क्या है? अरे नहीं नहीं फिक्र मत करो, ये एरर नहीं आ रहा है अभी कोई, ये सिर्फ दिखाने के लिए लगाया है मैंने। सो गाइस 404 एरर होता क्या है एग्जैक्टली? बहुत ही ईजी है। जब आपकी वेबसाइट पे कोई विजिट करता है और ऐसा एक लिंक ओपन करता है जो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करता है तो 404 एरर एरर आ जाता है। अभी कैसे आता है, जैसे ये मैं अपनी वेबसाइट खोल रखी है और मैं रैंडमली यहाँ पे कुछ भी टाइप करता हूँ, तो देखिए गाइस मेरा ये वेब पेज कोई भी एग्जिस्ट नहीं करता है, मैंने कोई भी ऐसा लिंक या जो है वेब पेज नहीं बना रखा है, तो ये एरर आ गया है। अब मज़े की बात यह है कि अगर आपने वेबसाइट अपनी वर्डप्रेस से बनाई है तो फिर 404 एरर की बजाय ऐसी जो है बातें अपने आप लिखी आ जाएंगी, ऐसा सेंटेंस अपने आप लिखा आ जाएगा और सर्च बार भी आ जाएगा ताकि आप अपने आप इसी साइट पर रहें और कुछ और सर्च करना हो तो आप कर सकें। और आप देख सकते हैं मेरा हेडर, मेरा फुटर सब यहीं लगा हुआ है। तो अगर कोई रैंडम जना आता है मेरी वेबसाइट पे और गलती से कोई यूआरएल टाइप करता है तो फिर उसे मेरी वेबसाइट पे ही रहना पड़ेगा, उसे फोर्सफुली ऐसा नहीं लगेगा कि वो मेरी वेबसाइट को छोड़ के जा रहा है। एक और एग्जांपल गाइस मैं दिखाता हूँ आपको अमेज़ॉन से। अमेज़ॉन की हमने यहाँ पे वेबसाइट खोल ली है और यहाँ पे हम फॉरवर्ड स्लैश करके रैंडमली ऐसे भी कुछ भी टाइप कर देते हैं और देखते हैं ये कोई यूआरएल है या नहीं है। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे भी इन्होंने कस्टमाइज़ कर रखा है अपना अमेज़ॉन का यूआरएल। इसका मतलब ये है 404 एरर जब भी अमेज़ॉन की वेबसाइट पे आएगा तो फिर वो वेबसाइट हमें ये डिस्प्ले करेगी, looking for something, we are sorry the web address you entered is not a functioning page on our site, go to Amazon home page. तो गाइज़ ये बहुत ही एक अच्छा टेक्निक है। अब अगर आपने ये नहीं लगा रखी है तो आपको ये ज़रूर लगानी चाहिए। इसका क्या फ़ायदा है मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ। अगर किसी आप वेबसी वेबसाइट पर जाते हैं जिसने ये 404 एरर नहीं लगा रखा हो तो आपके पास एक बहुत ही अजीब सा डिस्प्ले पेज आ जाएगा। तो देखिए गाइस आपके पास ऐसा कुछ आ सकता है जिसमें ही कोई भी वेबसाइट का लिंक नहीं है। अगर मैं आपसे बोलूँ कि भैया बताओ कौन सी वेबसाइट के बारे में है ये, तो आपको कुछ नहीं पता चलेगा। ऐसा कुछ आ सकता है अगर, तो भी आपको पता नहीं चल रहा कि ये किस वेबसाइट के बारे में है, क्योंकि इस वेबसाइट का कुछ भी लोगो वगैरह आपको नहीं विजिबल है, जो कि आपको अमेज़ॉन में था, जो कि आपको इस मेरी digitally solved की वेबसाइट में दिख रहा है, आपको लोगो, हेडर, फोटो सब कुछ दिख रहा है। तो अगर कोई भी नया जना आता है, कोई भी नया जना जब विजिट करता है और रैंडमली ऐसे कोई पेज पे गलती से पहुंच जाता है तो फिर उसको ऐसा कुछ ना दिखे, क्योंकि अगर उसे ऐसा दिखता है तो वो 99% क्या करेगा, ये वेबसाइट को क्लोज़ ही कर देगा, उसको बैक जाने की कोशिश नहीं करेगा, उसको फिर से ढूंढने की कोशिश नहीं करेगा। और फिर आपका जो कस्टमर था या कंज्यूमर था जो भी था वो आपके लिए हो सकता है परमानेंटली लॉस हो जाए। इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक कस्टम 404 एरर पेज ज़रूर बना के रखें। अब अगर आपने गाइस अपनी वेबसाइट कोडिंग से बनवाई है तो अपने कोडर को कॉन्टैक्ट कीजिए, वो इसको बहुत ही ईजिली लगा सकता है। और अगर आपने वर्डप्रेस से बनाई है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये एज इट इज़ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपकी WordPress Website बनी और ये 404 कस्टम error page अपने आप बन चुका होता है। तो गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए समझने के लिए, और ये छोटी सी चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है अगर आपने कोई भी वेबसाइट पे आप काम कर रहे हैं कभी भी।
तो गाइस होपफुली आपको इस वीडियो में सब कुछ क्लियर हो गया होगा 404 error के बारे में, क्या है ये, क्यों होता है और इसको कैसे सॉल्व किया जाए। वीडियो अगर पसंद आया हो गाइस तो ज़रूर लाइक करें मेरी वीडियो को और सब्सक्राइब करें चैनल को ऐसे ही और वीडियोस के लिए। आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा कि ताकि आपके सब फ्रेंड्स एंड फैमिली को पता चले कि जब भी कोई 404 error आता है किसी भी वेबसाइट में, जब वो रैंडमली ऐसे विजिट करते हैं, जो कोई पुराना पेज हो बाई चांस या फिर कोई भी पेज हो रैंडमली, तो वो एग्जैक्टली होता क्या है, उसका मतलब एग्जैक्टली क्या है। और आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं digital marketing services के लिए, आपको पता ही मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्प्ले हो रही होंगी। Thank you for watching this video guys, मिलते हैं अगली वीडियो में।